गड़ गंगा दो हजार चोबिस गंगा इसनान का जो मेला है वो अब प्रारंब होने जा रहा है मेले की जो तैयारिया है वो बिल्कुल अंतिम दोर पर हैं मैं जहां खड़ा हूँ इसको मेन घाट बोला जाता है तो यहां पर भी तीवर गती से काम चल रहा है पीछे मैंने आ पर आएंगे जो है निकलने के लिए बहुत रिक्ती तो वहां काम ज़्यादा था फिलाल यहां की स्तिति में आपको दिखा देता हूं तो यहां पर देखे दोस्तों काम चल रहा है यह जो है मैन घाठ है और यहाँ पर सामने इसको क्या बोलते बुल्टोडर बोलते है फो जो यात्रियों इधर को अंदर को ऐसी नाखोस है यह दर पानी ज्यादा है ना इसलिए तो उसके लिए बैरिकनिंग करने पड़ तो यह काम अब किते दिनों में पूरा हो जाएगा तो तारी तो खत्म है अच्छा च्छा में आपका च्छा के बाद मेला शुरू ने मेला तो पहले चल पड़ा तो दिपावली के अगले दिन शुरू हो जाता है तो यह जैसे यह जगह वगरा जो है यह कि नों ने घेर ली है जिए जिला पंचाट नहीं तो बहुत जाते जगह घेरता जी है अच्छा यह पर जो है टेंट वगरा का जो सामान है वह आना प्रारभ हो गया है और यह घाट जो है में घाट है और यहां पर में घाट पर ज्यादा प्रसासनिक अमला होता है क्योंकि यह दोनों जो रास्ते हैं वो में घाट की और आ रहे हैं रास्ते वगरा तो यहां पर लगवग तयार हो चुके हैं तो रास्ते तो ज्यादा काम नहीं बचा है अब ये मान के चलें कि आप दो-चार दिन में यहां के जो रास्ते बगएरा तो सब पून होई जाएंगे धीरे-धीरे जो है सामान बगएरा भी यहां पर देखिया आना शुरू हो गया है तो यह किस डिपार्टमेंट का सामाना आया जी? यह मेरट से आया जी अगर हम यह देखें तिगरी मेला की अपयक्सा यहां पर जो तैयारिया है बहुत जादा तेजगाती सा होई है उधर से जादा तेज है इंदर हाँ उधर अभी इतना नहीं है तो यहाँ पर लोगों का जो उस्साहा है वो भी काफी ज़्यादा रहता है और लोगों को जो है मेले का आनंद लेने के लिए लगभग 10-12 दिन यहाँ पर गंगा इस्नान करते हैं हाला कि उधर की अपिक्षा यहाँ पर गंगा इस्नान करने के लिए थोड़ा सा गंगा का जो प्रभाह है वो ज्यादा है यह देखें यहाँ पर खाना बगएरा भी बना दिया गया अब चावल तो बढ़े तो छोला चावल यह देखें जी बहुत बढ़िया तो जो भी लोग भार सा आ रहे हैं तो उनको अपना अच्छा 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 कारे करते हैं उनकी आमदनी और जाता होती है तो यहां के बारे में बताइए मेला तो बहुत अच्छा लगता है मुझे आज करीमन पत्पंच साल हो गए यहां आते हुए मेले में और हमारे इलाके में क्या दूर जूकर ऐसा मेला नहीं है तो जो देहाती हैं वो लोग यहां आते हैं नरोरंजन के लिए और गंगे मैया के दर्शन करने के लिए तो उनका शह परिवार अपना शह कुछल अपने घर लोड़ता अच्छा मेले की क् इसा करशन हो बहुता है तो है यह पर दो यहां यहां जैसे मैंने पिछली बार आया तो लाठी बाजार भी था जी लाठी बजार इधर बिज़ए अच्छा मीना बजार इधर लाठी बजार इधर यहां सदर अच्छा जी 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 अच्या च्छा च्याश्य आज़ा सामने कोत वाधी रहे घी तो मेले की जो ब्वस्ता है वह बहुत बढ़्या रहती हैं जी बहुत अच्छी नहीं है बहुत बढ़ पड़त हैं कि यहाँ पे आप अपसे एक भबनार यदा वी कागद आप रास्ते में देखने बहुत बढ़ा है तो पिछली बार मैंने यहां कि वीडियो बनाए है तो पिछली बार भी मैंने देखा बहुत अच्छी बश्ता या जी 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 चलिया जी बहुत अच्छा लगा आप तो दोस्तों अभी वी आगर आना चाहते हैं मेले की विवस्ता देखना चाते हैं कि कैसी। तैयारी होई है है तो खाने पीने के लिए ही आपको छोला चावल देखा यहाँ पासमतिका चावल है बढ़ी है फस्कलास लंबा गश देश सकते हैं। तो यूबा लोग आते रहते हैं ना हम तेरा कहां लगाना है कहां नी लगाना वाने शरू हो जाते जिजी बहुत सो लोग ऐसे होते हैं उन्हों बहुत सो होता है या नहीं कि अलेके तो आए अप औरे 55 साल से मेले कानत अच्छा लोगे साफ जी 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 अच्छा एक बताइए चलिए आप बहुत पराने व्यक्ति भी हैं हम भी देखते हैं हमारी उमर भी लगभग सब्सक्राइब है उनका गरम खून है पहले यह होता था अब थोड़ा सा वागी विवस्ता बिल्कु सब्सक्राइब पी लेते हैं आएंगे अपना तेरा लगाएंगे अधार उपियेंगे और मज़ेंगे नाचेंगे आएंगे राजिस्तान के आते हैं साथ यहां और अपना डेरा लाए और एक पेटी जेरी यार्दोस्ट और अबना बादी मुक्ति का धाम है जी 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 बहुत है इसने के जैसा कि इनोंने बताया कि यहां का जो है अतियासिक धार्मिक महस्तों है उसके सासा जो है अपना सोग अपना मरोंजन करने के लिए यहां बें यूबा और बच्चों का जादा आनंद रहता है मेलों मैं यहां तुम भी देखने हैं के मिले में सायो तो तो तुम भी लगाओ तेरा फगेरा नहीं अब कामी अचा अच्छा अचा यह जो पसूहां मेला भी अब लगेगा और यहां से किती दूर है अभी तो वहां कुछ भी अच्छा जी मत्दीपावली के बाद आऊ ना जो वहां दिखाना जाएगा जाएगा और यहां पर गंगर सनान का भी मेला लग जाएगा भारी संख्या में यहां पर जो है स्रधालू आना प्रारंब हो जाएंगे तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहां की जो तैयारिया हैं बहुत जवर्दस्त हैं बहुत अच्छा मुझे लग रहा है यहां पर स्रधालू काफी संख्या में यह समझ लिजी अपने डेरे वगएरा देखने के लिए यहाँ पर आने लगए है तो आज के वीडियो में बस इतना ही यह वीडियो आपो कैसा लगा आप आप कमेंट ब्लॉक्स में बता सकते हैं और अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जुरू कर दिया करें और पहली बार आए हैं तो चैनल को subscribe कर लिए